हेलो फेंड्स, वेलकम तो हिस्ट्री सिंप्लिफाइट फॉर आयेश, तोड़े वी बिल डिस्कस अबाउट हर्ष वर्धन स्रूल, हर्ष वर्धन जो की पुष्य बूती डायनेस्टी से आते थे, वर्धन डायनेस्टी से आते थे, उनका मेजर सोर्स जो हमारे पास हैं, वो एक हो गया बानाभट्स हर्ष चरित्र, और दूसरा सोर्स हो गया ह्यूंग सैंग के अकाउंट्स, ह्यूंग सैंग एक चाइनीज ट्रैवलर थे, जो हर्ष वर्धन की रूल के समय इंडिया में आये थे, वर्धन डायनेस्टी को पुष्य भूती डायनेस्टी या भूती ने फाउंट की थी, इसके सोर्स हमारे पास गया है, बानाभट की हर्ष चरित्र, तो हर्ष चरित्र में ये बताया गया है, देन उसके बाद आदित्य वर्धन और उनके सन प्रभाकर वर्धन भी रूलर रहे, और इनोंने स्थानेश्वर को अपनी कैपिटल बनाया स्थानेश्वर से ये रूल कर रहे थे, सो स्थानेश्वर is a place which is in कुरुक्षेत्र डिस्टिक ओफ हर्याना, तो ये माना जाता है कि मौकरी रूलर जो थे कनौज के, उनके अंडर में प्रभाकर वर्धन रूल कर रहे थे, उनके फ्यूडेटरी रूलर थे, और प्रभाकर प्रभाकर वर्धन के पुत्र थे, राजय वर्धन और रहे थे, आपनी पुत्री राजय श्री का विवात करवाया, तो यहाँपे एक स्टोरी जो हर्चरित्र में दी गई है, एक बात बताई गई है जिसमें ये बताया गया है कि जब प्रभाकर की डेथ हो गई प्रभाकर वर्धन की डेथ के बाद मालवा के राजा देव गुप्त ने कनौज के उपर अटेक कर दिया और देव गुप्त ने इसमें हेलप किसकी लिए शशांग देव की जो की गौड़ रुलर था आटेक किया और ग्रहवर्मन को इनको मड़र कर दिया वर्धन को घृष़वर्धन के बड़े भाई थे उन्होंने मालवा रूलर को डिफियट किया लेकिन राजेवर्धन को धोखे से शशांक देव ने इनका मडर कर दिया। उसके बाद हर्षवर्धन पिचर में आये। हर्षवर्धन ने राजेश्री को रिस्क्यू किया। राजेश्री सती करने जा रहे थी तो उसको सती करने से रोका। ये कनौज में हर्षवर्धन ने राजश्री को सेव किया उसके बाद हर्षवर्धन ने भासकर वर्मन जो कि एक काम रूप के रूलर थे असाम के रूलर थे भासकर वर्मन के साथ मिलके हर्षवर्धन ने शशांग देव को रिट्रीट करने पे मजबूर कर दिया लेकिन हर्षवर्धन ने डिरेक्टली शशा नौट से रूल उन्होंने करना शुरू किया और उससे भी पहले हर्षवर्धन वस रूलिंग फ्रॉम स्थानिश्वर जो हम लोग यहां पे बात कर रहे हैं यह उस समय की बात है जब राजवर्धन जो की हर्षवर्धन के बड़े भाई थे वो रूलर थे and he was ruling from में राजवर्धन रूल कर रहे थे तो मौकरी जो रूलर थे उनकी death के बाद मौकरी डाइनस्टी का जो पूरा रूल था जो पूरी territory थी प्लस जो हर्षवर्धन की territory थी वो दोनों territories combined हो गई सो हर्षवर्धन ने जितने भी उस समय republics थे northern इंडिया में और central इंडिया में उन सब को मिलाके उनके representatives को बुलाया और ये सारी republics के representatives ने मिलके एक assembly में 606 AD में हर्षवर्धन को महराजा का title दिया और हर्षवर्धन ने कनोज को अपनी capital बनाया और वहां से उन्होंने rule करना शुरू किया इस chapter में एक question ये पूछा जा सकता है कि हर्षवर्धन was ruling on a loose confederation तो इस तरह का अगर question का answer देना है तो हमें हर्षवर्धन के rule के बारे में थोड़ा पता होना चाहिए उनके territorial gains के बारे में पता होना चाहिए और किस तरह का वहां पे rule चल रहा था तो देखे administration त रूपतास की तरह ही था तो feudal rulers ज्यादा उसमें rule कर रहे थे तो इसी तरह से एक answer जो हमें हर parts से लेके इसमें बनाना पड़ेगा कि कुछ जो parts है वहां पे confederation की तरह rule हो रहा था और कुछ जो core areas थे वहां पे हर्षवर्धन directly rule कर रहे थे तो अगर हर्षवर्धन की जब व कुछ parts इनका अंटर में थे और east में काम रूप तक इनका rule extend होता था south में नर्मदा रिवर तक इनका rule extend हो रहा था यह देख लीजिए यह इनका map बनता है तो यह कुछ central इंडिया के part भी इसके अंदर में आगे then eastern इंडिया के parts भी इनका अंटर में थे यहां पे काम रूप क बनवाया so Bengal हमने बोला कि Bengal भी इनके अंडर में आ चुका था then यह देख लीजिए यह बिहार का जो part है जो मगत राज्य होता था मगत राज्य भी इनके अंडर में था then कर्नौज जो कुछ समय पहले ही prominence में आया था कर्नौज इनकी capital बनी थानेश्वर इनकी पुरानी capital दी वो भी इनके अंडर में रहा so यह इनका total extent इनके rule का रहा then south में नर्मदा रिवर्दा के इनके rule extend कर दिया था then नर्मदा से south में जाने की जब कोशिश की तो वहाँ पे पुला केशिन 2 के साथ यह challenge में आये और चालुक के dynasty से पुला केशिन 2 एक strong ruler थे so पुला केशिन 2 की army न treaty के अनुसार नर्मदा रिवर इनकी boundary बन गई दोनों राज्यों की so हर्षवर्धन नर्मदा रिवर के south में अपने राज्ये को expansion उसको नहीं कर पाए उसके अलावा हर्षवर्धन के tank dynasty जो समय थी tank dynasty चाइना की इनके साथ भी अच्छे diplomatic relation हर्षवर्धन के रहे तो हर्षवर्धन के बारे में देख लेते हैं तो हर्षवर्धन के एक तो rule के बारे में जो हमने देखा कि confederation उनका था उसके बारे में question हो सकता है दूसरा जो mains में question पूछा जा सकता है वो इस बात पे भी हो सकता है कि हर्षवर्धन की personality के बारे में कि किस तरह के व्यक्ति का जो समय था उसमें से एक पार्ट वो state affairs के लिए devote करते थे और बाकी दो पार्ट उन्होंने अपने दिन को तीन पार्ट में बाटा हुआ था one part he used to give it to state affairs और बाकी जो दो पार्ट थे वो religious works में devote करते थे administration में जैसे कि हमने पहले बोला कि गुपता जो पहले administration चल रहा था उसी pattern पे हर्षवर्धन के administration भी चलता रहा तो इसके लिए आप गुपतास के administration उसको एक पर फिर से refer कर लीजेगा most of the part वही रहा तो इसलिए हर्षा के administration के ओपर question पूछना थोड़ा सा मतलब ज्यादा उसमें chances नहीं है तो हर्षवर्धन को एक council of ministers थी जैसे कि गुपतास के समय पे थी यहाँ पे भी council of ministers थी almost similar जो थे ministers थे like मंत्री थे chief minister then महाबालादी कृता, commander in chief, महाप्रतिहार, chief of the palace guard, महाधन नायक, chief justice तो इसी तरह के जो ministers हैं, officers हैं यह हमें गुपता period में मिलते हैं आपने देखा कि गुपतास का जो empire था, that was divided into bhukhtis, similarly हर्षवर्धन का भी bhukhtis में divided था, then was further divided into vishyaas so, vishyaas होगे इस समय districts और bhukhtis होगे provinces, तो उसी तरह से जैसे कि गुपतास में provincial, provinces में एक governor होता था then district में भी कुछ officials थे, उसी तरीके से यहां पे भी officials थे, लेकिन जो local government थी, वहां पे core areas को छोड़के, बाकी जो areas थे, वहां पे rule जो था, that was being done by the lesser kings, और the feudatory rulers तो वैसे गुपता पीरेट में चल रहा था, गुपता पीरेट में वह start जो थी, slowly slowly हो रही थी, तो gradually वह बढ़ती गई, तो हर्शवर्दन के समय में भी foodatory rulers लोकल administration को संभाल रहे थे, हम उन areas की बात कर रहे हैं, जो core areas नहीं है, जो core areas में तो directly इन्नी की officials काम करते थे then Hume Sang बोलते हैं कि हर्शा का जो समय थे हैं, उनके administration के बारे में बोद इन्होंने अच्छी बाते की हैं, crime rate काफी कम था, हर्शा के justice system के बारे में इन्होंने काफी अच्छा बोला है, लेकिन Hume Sang की accounts में reference मिलता है कि इन्हीं को दो बार rob कर लिया गया, तो दो बार इन्हीं के ज़्यादा ही बड़ा चड़ा के बोल रहे हैं और हर्श्वर्धन के समय में, maybe crime rate इतना ज़्यादा लो नहीं था, जितना Hume Sang दर्शाथ है, so क्योंकि Hume Sang खुद बोल रहे हैं कि वो दो बार उनको rob किया गया है, then revenue के बारे में देख लेते हैं, तो income का main source land revenue था, land revenue कितना थ 1 6th of the produce, so 1 6th of the produce was taken as land revenue, उसके अलावा, toll and duties on trade, mining, royal land, tributes from vessel states, तो ये भी जो है, दूसरे sources रहे हैं, income के, अभी जितने income यहाँ पे एकतरीत की जाती थी, that was now spent in 4 parts, तो 4 part कर दी जाते थे, state के income का, so पहला part जाता था, king के बारे में के पास, और जो officially उनकी ceremonies होती थी, तो उसमे चला गया, पहला part, then second part चला गया, salaries देने में, public servants को, और बाकी जो खर्चे होते थे, public servants को उपर, उसमें second part चला जाता था, इनका, so तीसरा part जाता था, scholars और learned men के उपर, जिनको ये patronize कर रहे थे, तो जिन लोगों को patronize कर रहे थे, उनके उपर भी, एक major part इनका, state revenue का, ये ख हर्षा ने gold और silver coins issue किये, इनके अंदर इनको refer किया है, as हर्षदेव या श्री शीला दित्य, तो शीला दित्य के नाम से, या हर्षदेव के नाम से, ये gold और silver coins circulate किये गए, then हर्षवर्धन, माना जाता है कि एक learned man थे, इन्होंने तीन संस्कृत के plays लिखके थे, रतनावली नागनन और प्रिया दर्शिका, काफी बार इसके बारे में हम लोग discuss कर चुके हैं, then उसके बाद बानभट, जो इनके courtier थे, उन्होंने हर्ष चरित्र लिखी थी, उसके अलावा कादंबरी लिखी थी, ये दो इनके major work रहे हैं बानभट के, उसके अलावा मयूर, हरीदत, जैसे ना, ये कुछ और learned men थे, जिनको इन्होंने, इन scholars को patronize किया था, then बानभट कहते हैं, कि इनके अलावा काफी ज़ादा painters भी थे court में, जिनको patronize किया गया, लेकिन इनके बारे में हमें, और कहीं से, कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती है, then, जो seals मिली हैं, हर्ष वर्धन की, उसमें ये बताया गया, कि इनके ancestors जो हैं, देवर सन वर्षिपर्स, इनके भाई को बुद्धिस्ट बताया गया, और खुद को इन्होंने शैव बताया, तो ये खुद शिप जी के भक्त बताये गये हैं, then, लेकिन हूंग सैंग बोलते हैं, कि हर्ष वर्धन व पक्ष है, वो ये कहते हैं, कि मेबी लेटर पार्ट जो उनका रूल का है, उस समय हर्ष वर्धन वो बुद्धिस्ट में convert हो गए थे, तो इन दोनों अकाउंट्स में से कुछ भी possible है, लेकिन हूंग सैंग कहते हैं, कि वो एक बुद्धिस्ट थे, then, हर्ष ने बहुत सारी Monasteries का construction करवाया, जहां जहां पर गौतम बुद्धा की लाइफ से जो जगह associated थी, उन जगह उपर Monasteries बनवाई गई, then, बहुत सारे सुपास, गंगा रिवर के बैंक के उपर, बिल्ट करवाई गए, एनिमल स्लोटर को भी बैन कर दिया, ये शायद कुछ कहीं से related है कि ये सभी religions के scholars को इन्होंने patronize किया था, then, annual assembly बुलाई जाते थी, जिसमें सभी scholars को बुलाया जाता था, उनके उपर काफी ज़्यादा खर्चा किया जाता था, उनको donations दिये जाते थे, ये इसी के बारे में हम लोग पहले देखिए, यहाँ पे हमने discuss किया कि, जैसे चार पार्ट ग्रेट असेंबली रते थे हर पांट साल में, तो इस ग्रेट असेंबली का नाम था मोक्ष, तो मोक्ष नाम की ग्रेट असेंबली हर five years में organize कराई जाते थी, उसके अलावा, ह्यूंग सैंग बताते हैं, about a 21-day religious festival, जो की हर्षवर्धन ने कनोज में कराया था, इसके बारे म जो इन्होंने religious festival organize कराया, यही हमारे बास हर्षवर्धन के बारे में है, हर्षवर्धन की personality के उपर जो मैंने बोला, question आने की chances बनते हैं, और दूसरा, कि उनका rule confederation था, loose confederation था, उस तरीके का question इसमें आ सकता है, यही पर इसको खतम करते हैं, अब हम अगले part में, we'll go to the other kingdoms which were contemporary of Guptas, तो उनके बारे में हम लोग discuss करेंगे, like Kadambas, then we'll discuss about Chalukyas, Pallabas, तो वो सरा हम आगे discuss करते रहेंगे, so thank you very much for now, and have a very nice day.